जे मसी की दोस्तों, आज के सुरगी मन्ना का भाग हमने लिया है याकूब की बत्री, उसका पहला अध्याय और उसका नवा और दस्वा मचन वचन कहता है वरन दीन भाई अपने उच्च पद पर गर्व करे और दस्वा मचन और धनी अपने हीन दशापर क्योंकि वो घास के फूल की भाती समाप्त हो जाएगा धन्यवाद पिता परमेशर तुम महान है तुम महान है परमेशर तेरे वचन महान है और तेरे वचन सिद्ध है हमें शिक्षा देते हैं, ग्यान देते हैं, समझ देते हैं और परमिश्वतिरी सरणों में लेकर चलते हैं दोस्तों ये वचन हमें क्या बताता है वचन हमें बताता है कि जो दीन वेकती है वो उच्छ पद के योग्य है वो घर्व कर सकता है किस चीज़ पर गर्व कर सकता है आई हम सोचते है दीन वेक्ती जब आप अपने अंदर दीनता लाता है जब हमारे अंदर दीनता आती है तो हमारे अंदर से क्या जाता है गमंड जाता है स्वार्त जाता है लालच जाती है क्रोध जाता है हलिलुया जब हम दीन्ता में आते हैं तो हम अपने हर अवगुण को निकालते हैं जब दीन्ता हमारे अंदर आती है तो हमसे हर अवगुण निकल जा है जो परमेश्र को बसंद नहीं है जब दीन्ता आती है तो क्या आता है समर्पा तो क्या आता है प्यार तो क्या आता है त्याक की भावना तो क्या आता है शमा की भावना तो क्या आता है परमेश्र से परमेश्र के करीब जाना तो दीनता हमें स्वर्ग के राजिकियों लेकर जाती है मती मती चार का सत्रा जब इश्व मुसी ने प्रचार शुरू किया उन्होंने पहला बचन क्या बोला मन फिराओ क्योंकि स्वर्का राजे निकट आ गया है और उसी अध्याय में अगर आप देखेंगे मतिक पांच का तीन तो इश्व मसी कहते हैं धन है वे जो मन के तीन है क्योंकि स्वर्का राजे उनी का है हलेलुया वो राजी जो निकट है आपका कब हो सकता है जब आप दीनता में आएंगे आपका कब हो सकता है जब आप परमेश्व की उपस्ति में आएंगे दीनता हमें परमेश्व की उपस्ति में लेकर साती है दिन्ता का सबसे सबसे बड़ा उधारन जो मेरे मस्तिष्ट में आता है जो मेरे ध्यान में आता है और वो है मरियम का सिर्फ मरियम जानती थी कि इश्व मसी ने उनकी कोक में कैसे कैसे वो उनकी कोक में आया है कैसे वो उत्वन हुए है सिर्फ मर्यम जानती थी लेकिन जब इशुमसी बड़े-बड़े कारे कर रहे थे इशुमसी को जब पकड़ा गया इशुमसी को जब सैने कोड़े मार रहे थे वो बैठी रोह रही थी लेकिन उसकी दीनता उसकी दीनता ने उसे शक्ती दी थी उसकी दीनता ने उसे सियम दिया था, उसकी दीनता ने उसे सबर दिया था, क्योंकि वो जानती थी कि ऐसा होना है, वो जानती थी, वो दीन बनकर परमेशर के राज्य में थी, परमेशर के राज्य में थी, स्वर के राज्य में वो पहुँच चुकी थी, हलेलुया, उसकी दी तरविश्वर महान है। उसने अपने कलوت पूत्र को धरतीं पर भेज़ा ताकि हम देन बने ताकि हम परमेशव के उोपस्यदिधी में रहेता कि हम उस दीनता, उस सबर को, उस सहंचीलता को, उस विश्वास को, उस त्याक को और शप्रव को अपने मन में लेकर चलें क्योंकि यही खाजाना है यही खाजाना है जिसके दोरा हम परमेशर के राज में राज में पहुर सकते हैं यही खाजाना है जहां हम स्वर के राज को पा सकते हैं मेरे भाई मेरे दोस्तों दीनता हमारे अंदर बहुत जरूरी है और दीनता हमें बताती है दुश्मनों को माफ करो दीनता हमें बताती है कि अगर कोई आपको सदाता है तो उसके लिए प्रात ना करो दीन ता हमें बताती है कि अगर कोई आपके एक गाल पहता पर मारता है तो आप दूसरा गाल आगे कर दो दीन ता हमें बताती है कि हमें गरीबों की इस्तुती लेनी है हमें गरीबों के लिए सोचना है दीन ता हमें बताती है कि अगर हमें कोई दीनता हमें बताती है कि अगर कोई हमसे एक कमीज मांगे तो हम उसे अपना कोट भी उतार करते हैं दीनता हमें बताती है कि अगर कोई हमें एक किलोमेटर चलने के लिए कहे तो हम दो किलोमेटर आगे चलें दीनता हमें बताती है परमेशर के करीब रहना दीनता हमें परमेशर से मिलवाती है दीनता हमें परमेशर की उपसिती को महसूस करवाती है और दीनता हमें हर लोब मों से दूर करती है धन्यवाद परमेशर धन्यवाद परमेशर धन्यवाद थौमा जो कटोर हो गया था लेकिन एशू मसी के दीनता उसके पास लेकर आई एशू मसी ने अपने आपको दीन किया और उसके पास आए कि थौमा तो क्या देखना चाहता है मेरे उन छेदों को देखना चाहता है जहां पर कीले चुपी थी वो वाचा के छेद वो वाचा के निशान देख मेरे शरीर में क्योंकि मैं वाचा का परमेश्वर हूँ और इशू की दीन दाने धौमा के हिर्दे को परिवर्टित कर दिया और धौमा ने पहली बार पहला चेला था धौमा जिसने कहा इशू तो ही परमेश्वर है तो ही प्र पर हीन दशा को समझे क्योंकि आपका धन आपके अंदर घमंड लेकर आता है आपका धन आपके अंदर स्वार्थ लेकर आता है आपका धन मोहमाया के जाल में फसाता है आपका धन आपको गुरूर बनाता है आपका धन आपके मंद में प्रूथ लेकर आता है इसलिए वाइबल कहता है कि धनी वेक्ती अपनी हीन दशा को समझे वो हीन दशा में जा रहा है अगर आप धन से प्यार करते हैं तो आप हीन दशा की ओड़ जा रहे हैं और अगर आप दीन है तो आप गर्व कर सकते हैं कि आप दीन है क्योंकि स्वार कराची आपी का है इसलिए बाइबल भी कहती है कि आप एक ही स्वामी की सेवा कर सकते हैं या तो धन की या परमेशर की तो दोस्तों हमें चुनना है कि परमेशर है परमेशर है जिसने हमें रचाया है परमेशर है जिसने हमें चुना है परमेशर है जिसने हमें बचाया है परमेशर है जिसने अपने एकलौते पुत्र को धर्टी पर भेजाया और इश्यो मसी के द्वारा हमें उधार दिया है परम का राचे उनी का है वो धन्य उसको नहीं कहती जिसके पास पैसा है वो धन्य उसको नहीं कहती जिसके पास जिसके पास गाड़ी बंगला है वो धन्य उसको कहती है जो मन का दीन है जो मन का नम्र है आले लिया तो हमें अपनी दीनता को स्विकारना है हमें दीनता में बने रहन और गर्व के साथ प्रभू के राज में प्रवेश करना है और बने रहते हुए परमेशर की महिमा को पाना है आले लुए धन्यवादेते पिता परमेशर इस सुभा के लिए आई हम प्रात्रां करते हैं प्रात्रां करते हैं सबी भाई बेहनों के मन में इस अंतिम समय में हम अ एमेन, एमेन, एमेन